हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे GAIL स्टॉक के बोनस के CREDIT DATE के बारे में। ये बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी आ रहे हैं इसके ऊपर कि सर GAIL के जो शेयर्स है वो हमारे डीमैट में कब आएंगे, कब वो डीमैट में जो है वो शो करना चालू होंगे, कब जाके हमारे शेयर्स जो है वो क्रेडिट होते हुए देखने को मिलेंगे। तो इसके बारे में ही दोस्तों हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि क्या डीमैट में कौन सी डेट तक आने की यहाँ पे कोई संभावना है, एंड जिन लोगों को फ्रेश बाइंग करनी है GAIL के अंदर, क्या ये सही मौका होगा लेने का, यानी बाइंग का। तो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में GAIL के ऊपर। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। दोस्तों अब बात करें अगर GAIL के बारे में तो डेफिनेटली लास्ट, अ, जब से देखिए स्टॉक का बेसिकली बोनस का एडजस्टमेंट भी होता हुआ देखने को मिला है, कोई खास मूव तो यहाँ पर आता हुआ देखने को मिला नहीं है। 2.42% आपको देखने को मिलेगा लास्ट 5 डेज के अंदर इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला, क्योंकि एग्जैक्ट अगर आप, अ, इसकी देखेंगे जब बोनस एडजस्टमेंट हुआ था तो ये 91.3 पे हुआ था, राइट। 92.35 पे भी आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। मात्र एक रुपये के आसपास की बढ़त आपको GAIL के अंदर आती हुई देखने को मिली है। लास्ट एक महीने के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो 6% के आसपास के रिटर्न डिलीवर किए हैं, लेकिन GAIL इतना कोई खास चलता हुआ देखने को नहीं मिला है। लगातार दोस्तों दिक्कतें रहती हुई देखने को मिली है GAIL के साथ कि स्टॉक जो है वो कंसिस्टेंटली रिटर्न्स जो है वो डिलीवर नहीं कर पाता है। इसमें GAIL में बहुत दिक्कत वाली बात आपको डेफिनेटली देखने को मिलती है कि जो रिटर्न्स, अ, डिलीवर होने चाहिए वो एग्जैक्टली डिलीवर नहीं हो पाते हैं। ये अगर आप मैक्स रिटर्न्स देखने जाएंगे GAIL के तो वो 1035% के ज़रूर दिखते हैं। बात लेकिन वही निकल के आती है कि देखिए शुरुआत में तो ज़रूर स्टॉक ने काफ़ी बड़ा इंक्रीज दिखाया, बट अगर अभी आप देखेंगे कुछ, अ, 5-10 सालों के अंदर तो बेसिकली स्टॉक के अंदर जो मूव है वो ना के बराबर है, बिल्कुल ना के बराबर है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसके रिटर्न्स के मामले में लास्ट 10 साल 12 साल के अंदर तो रिटर्न्स बिल्कुल भी नहीं है। 4% आपको देखने को मिलेगा स्टॉक नीचे। भले आप डिविडेंड यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ कंपनी के द्वारा डिविडेंड काफ़ी बढ़िया दिया जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। कंपनी एक बहुत बढ़िया डिविडेंड यील्ड वाली कंपनी है जिसने, जिससे कह सकते हैं कि इन्वेस्टर ने पैसा अगर कमाया तो वो डिविडेंड से ज़रूर काफ़ी बढ़िया कमाया होगा, जिसने इतने लंबी अवधि तक रखा होगा। बट ये इंपॉर्टेंट बात होती है कि अगर स्टॉक है तो स्टॉक को रिटर्न भी डिलीवर करना आना चाहिए, बट वो अभी कह सकते हैं कि जो GAIL है वो डिलीवर नहीं कर पाए। क्या फंडामेंटल्स चेंज हो गए? बिल्कुल नहीं। फंडामेंटल्स लगातार दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, सुधरते हुए देखने को मिले, लगातार बढ़ते हुए देखने को मिले। Company on the basis of financials काफ़ी बढ़िया करती हुई देखने को मिली है। अब दोस्तों एक रिपोर्ट निकल के आई है, पहले उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर बाद में बात करेंगे बोनस क्रेडिट के बारे में। तो revenue downgrade, here's what analyst forecast for GAIL India Limited. So अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्या, अ, बेसिकली उनकी तरफ से कहा गया है, उन्होंने के हिसाब से साफ साफ ये क्या कहा गया है कि after the downgrade the consensus from GAIL 7 analyst, analyst is for revenues of 1.1 trillion in 2023, which would reflect a noticeable 3.5% decline in sales compare to the last year of performance. Statutory earnings per share are anticipated to plummet 32% to rupees 13.80. तो अब क्या ओवरऑल कहा जा रहा है कि देखिए बात साफ-साफ एक ही है कि अब एनालिस्ट मान के चल रहे हैं कि जो आने वाले साल आपको होते हुए देखने को मिल सकते हैं बेसिकली स्टॉक के लिए, कंपनी के लिए, उसमें एक रेवेन्यूज़ में डाउनग्रेड आता हुआ देखने को मिल सकता है साढ़े तीन परसेंट का, उनका ये मानना है। जो ईपीएस है वो thirteen point six eight rupees per share आपको ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर रहता हुआ देखने को मिल सकता है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे अगर आप इनका रिपोर्ट भी देखेंगे तो साफ साफ एक ही आती हुई देखने को मिली है कि कंपनी के जो फोरकास्ट है रेवेन्यू के अंदर आपको एक डाउनग्रेड जो है वो आता हुआ देखने को मिल सकता है, वो यहाँ पर ये मान के चल रहे हैं एक डाउनग्रेड रेवेन्यू के अंदर इनकी तरफ से दोस्तों जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग वो मान के चल रहे हैं। अब जो प्राइस टारगेट दोस्तों इनकी तरफ से आता हुआ देखने को मिला है एक सौ अट्ठारह रुपये का, showing that the analyst don't expect weaker sales expectations year to have a material impact on GAIL its market value. It could also be instructive to look at the range of analyst estimate. अब कह सकते हैं कि दोस्तों जो टारगेट है वो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर जो आता हुआ देखने को मिल रहा है वो एक सौ अट्ठारह रुपये का आता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन जो मोस्टली बुलिश एनालिस्ट थे उनका जब टारगेट आता हुआ देखने को आता है वो दो सौ दस रुपये per share, which while the most bearish जो टारगेट्स थे वो seventy six rupees per share. अभी दो सौ दस रुपये जो पर शेयर टारगेट आता हुआ देखने को मिल रहा है, जब स्टॉक ऊपर ट्रेड करता था, जब बोनस नहीं होता तो तब का टारगेट था। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि काफ़ी एनालिस्ट का दोस्तों यहाँ पे जो रुझान आपको आता हुआ देखने को मिलता है वो मिला जुला है। कोई कहता है कि यहाँ पे आपको अब स्टॉक बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा, तो कोई कहता है कि डाउनग्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। एक जो कह सकते हैं कि स्टेबल राय है वो डेफिनेटली अभी स्टॉक पे आती हुई देखने को नहीं मिल पाती है। अब दोस्तों बात करते हैं GAIL के बोनस की क्रेडिट की। तो देखिए छः तारीख को एक्स डेट थी, सात तारीख को तो क्या थी रिकॉर्ड डेट, ये बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सात नौ को दोस्तों यहाँ पर आपको रिकॉर्ड डेट देखने को मिली थी इसकी, राइट, रिकॉर्ड डेट होती हुई देखने को मिल गई। और फिर अगर आप देखेंगे जो मार्केट्स थे वो कब तक कारोबार करते हुए देखने को मिले, आज दोस्तों ग्यारह तारीख है तो आठ और नौ को और कारोबार करते हुए देखने को मिले। तो बेसिकली दोस्तों जो रिकॉर्ड डेट है उसको गए हुए सिर्फ अभी तक दो दिन हुए। अब होता क्या है दोस्तों मेनली बोनस के अंदर यहाँ पर कम से कम सात से पंद्रह दिन हम मान के चलते हैं कि वो लगते हुए देखने को मिलते हैं। अब पंद्रह दिन तो डेफिनेटली रखते हुए देखने को पहले मिलते थे, अब नहीं मिलते। तो अब मान के चलिए इस इस हफ्ते के अंदर मोस्ट प्रोबेबली सेवनटीन या फिर सिक्सटीन तक आपके जो बोनस शेयर है वो आपके डीमैट में क्रेडिट हो जाना चाहिए। कितने? सोलह या फिर सत्रह तारीख के बीच में मुझे लगता है कि जो बोनस के शेयर्स है वो क्रेडिट दोस्तों आपके हो जाने चाहिए डीमैट के अंदर। ये डीमैट के अंदर सोलह सत्रह तक आपको जो है वो क्रेडिट होते हुए देखने को मिलेंगे। अब देखिए रीज़न साफ साफ एक ही बात है कि अभी तक सिर्फ दो दिन हुए हैं इसके डी जो भी देखिए बोनस आपको मिलता हुआ देखने को मिला है उसके रिकॉर्ड डेट को गुजरे। तो दोस्तों अगर दो दिन होते हुए देखने को मिले तो डीमैट में आने में थोड़ा टाइम लगता है, राइट। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसकी एक प्रोसेस होती है, वो एक लंबी प्रोसेस होती है, इसके कारण दोस्तों टाइम जो है वो लगता हुआ हमेशा देखने को मिलता है। तो ये सोलह से सत्रह के बीच में मुझे लगता है कि आते हुए देखने को मिल जाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली इस वीक के अंदर यहाँ पर जो कंपनी है वो आपके जो शेयर्स है वो डीमैट में डालना चालू कर देगी। बेसिकली आपका ब्रोकर वो आपको जो है शेयर्स क्रेडिट करता हुआ देखने को मिल जाएगा आपके डीमैट के अंदर। सोलह सत्रह तारीख के बीच में आ जाने चाहिए। जिन लोगों ने भी यहाँ पर, जिनके पास भी शेयर थे सात तारीख तक, उनके पास जो है वो डेफिनेटली बोनस जो है वो आता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आपने आठ तारीख को भी बेचे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको मिलता हुआ देखने को मिलेगा बोनस शेयर, क्योंकि आपने खरीदा अगर होगा इसको कब, पाँच तारीख को। अगर आपने छः को खरीदा है और आपके पास सात तारीख को भी थे और आज भी है, तो ये नहीं है कि आपको बोनस मिल जाएगा। अगर आपने पाँच तारीख से पहले और आठ तारीख, सात तारीख के बाद तक होल्ड करके रखा है, देन यू आर एलिजिबल. याद रखिएगा पाँच तारीख से पहले पहले शेयर होना चाहिए डीमैट के अंदर और सात तारीख को भी होना चाहिए। उसके बाद अगर आपने छः तारीख को खरीदा है तो डीमैट में शेयर्स जो है बोनस के नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपने प्राइस एडजस्टमेंट के बाद खरीदा है। जिन लोगों ने भी बेसिकली प्राइस एडजस्टमेंट के बाद खरीदा है उनको डीमैट में शेयर्स नहीं आएंगे बोनस वाले। जिनके पास ऑलरेडी थे उनको तो डेफिनेटली मिलते हुए देखने को मिलेंगे, बिकॉज उनके पोर्टफोलियो डेफिनेटली लाल निशान में आ चुके होंगे। लॉस दिखा रहा होगा, क्यों लॉस दिखा रहा होगा? बिकॉज एक एडजस्टमेंट हुआ है, तो वो एडजस्टमेंट बाद में आपको जो है वो सही होता हुआ देखने को जब मिलेगा तब आपके डीमैट में भी शेयर आपको आते हुए देखने को मिलेंगे एंड जो पोर्टफोलियो रेड में है वो भी सही होता हुआ देखने को मिल जाएगा। अभी मैं आपको ये सलाह दूंगा कि डेफिनेटली वेट कर सकते हैं, खरीदारी करने की ज़्यादा सलाह नहीं है, बिकॉज यही बात इंपॉर्टेंट है कि देखिए स्टॉक के अंदर जो मूव आता है वो प्रिसाइजली अच्छा नहीं आ पाता है। अगर इसका स्टॉक का चार्ट भी आप देखेंगे, स्टॉक का दोस्तों अगर आप पैटर्न देखेंगे तो डेफिनेटली शॉर्ट टर्म के अंदर मुझे लगता है कि लगातार दोस्तों जिस प्रकार की गिरावट देखने को मिली थी पहले, उसके बाद तो चलिए एक बाउंस बैक आता हुआ देखने को मिला जो बाउंस बैक मच नीडेड था। लेकिन दोस्तों इस बाउंस बैक का आपने क्या विटनेस किया कि वापस से थोड़ा सा निकलने के बाद स्टॉक में फिर से गिरावट आ गई, राइट। अब इंपॉर्टेंट यही कि दोस्तों लास्ट टाइम भी इन्हीं लेवल से स्टॉक ने बाउंस बैक दिखाया था, इस बार भी दोस्तों इन्हीं लेवल से बाउंस बैक दिखा रहा है। तो अगर ये बाउंस बैक सही रहता है तो ज़रूर ऊपर में ये वाला जो रेजिस्टेंस है सौ रुपये के आसपास का वो क्रॉस होने पे आपको शॉर्ट टर्म में तेज़ी दिखेगी। अगर आपका व्यू बहुत लॉन्ग टर्म का है इन द सेंस कि यहाँ से आने वाले दो से तीन साल, तो डेफिनेटली GAIL एक अच्छा काउंटर है जिसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर बाइंग कर सकते हैं। But on technical basis short term में मुझे लगता है कि यही कि जब तक सौ रुपये का लेवल क्रॉस नहीं होगा तब तक यहाँ पे कोई बड़ी तेज़ी, बड़ी यहाँ पे मूव जो है वो बढ़िया आती हुई देखने को नहीं मिलेगी। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डेफिनेटली यहाँ पे कंसल्टेशन कर सकते हैं स्टॉक के रिलेटेड। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends watching this video. Hopefully video बढ़िया लगा होगा। लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you friends watching this video.